Hello friends and welcome to Reckon online classes. Reckon team दोस्तों पूरा विश्वास और उम्मीद करती है कि आप इस कोरोना पेंडेमिक में स्वस्थ होंगे एवं अच्छी पढ़ाई कर रहे होंगे। आज दोस्तों हम लोगों ने एक नई सीरीज शुरू की है जिसमें हम इजी क्वेश्चंस लेंगे लेकिन फंडामेंटल होंगे। दोस्तों इस सीरीज में हम लोग ऐसे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो दिखने में इजी हैं लेकिन जिसके पीछे अच्छा फंडामेंटल है। तो अगर आप उस क्वेश्चन को करते हैं तो आपको फंडामेंटल प्रिपेयर होंगे और आपको एक नया कॉन्फिडेंस मिलेगा क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के लिए एग्जामिनेशन हॉल में। तो आज जो क्वेश्चन मैंने लिया है दोस्तों वो एक बहुत ही यूनिक क्वेश्चन है इंजीनियरिंग सर्विसेज का। उसके बाद काफ़ी बार वो क्वेश्चन अलग-अलग तरीके से रिपीट हुआ है और उसमें काफ़ी अच्छा फंडामेंटल छुपा है। लेकिन यहाँ पे ये चीज़ एक बहुत इंपॉर्टेंट समझने की है दोस्तों कि क्या वाकई में क्वेश्चन इजी है या एज ए फैकल्टी हम उसको इजी बता रहे हैं। तो मेरी एडवाइस ये है कि आपकी तैयारी कैसी है, आपने सब्जेक्ट को कितना समझा है, ये आपको पता चलेगा अगर आपको ये क्वेश्चन इजी लगता है तो। अगर आपको ये क्वेश्चन टफ लगता है और जो सॉल्यूशन मैं आपको बताऊंगा वो आपको समझ में नहीं आ रहा है, इसका मतलब आपको और तैयारी की ज़रूरत है। तो दोस्तों मैं आपको एक क्वेश्चन दिखाऊंगा अभी। मेरी एडवाइस ये है कि पहले 15 सेकंड में, क्योंकि इंजीनियरिंग सर्विसेज का क्वेश्चन है, तो पहले 15 सेकंड में दोस्तों आप दो ऑप्शन एलिमिनेट करने की स्थिति में होने चाहिए। हाँ दोस्तों, 50-50 वाला रूल, दो ऑप्शन पहले 15 सेकंड में क्विकली एलिमिनेट हो जाने चाहिए और बाकी के 30-40 सेकंड्स के अंदर आप राइट आंसर पे पहुंच सके, ये आपकी अप्रोच रहनी चाहिए। तो जैसे ही मैं आपको क्वेश्चन दिखाऊं, मैं आपको एडवाइस करूंगा कि आप वीडियो पॉज करिए और देखिए कि पहले 15 सेकंड में आप दो ऑप्शन एलिमिनेट कर पाते हैं क्या, और अगले 30-40 सेकंड में आप बिना कोई पेन उठाए ये क्वेश्चन सॉल्व कर देते हैं तो बहुत अच्छी बात है, या फिर हल्की सी कैलकुलेशन पेन लगा के भी अगर आप कर लेते हैं then it is good and आपकी तैयारी अच्छी चल रही है, आपके फंडामेंटल क्लियर है। लेकिन अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हैं दोस्तों, इसका मतलब आपके फंडामेंटल अभी भी वीक हैं and you need special guidance to solve these type of question. Reckon is a online platform friends where हम लोग आप लोगों को वीडियो प्रोवाइड कराते हैं जो आपके कॉन्सेप्ट डेवलप करते हैं और आप इस तरह के क्वेश्चंस को बहुत आसानी से कर पाएंगे जब आप पूरा चैप्टर खत्म कर लेंगे पर्टिकुलर सब्जेक्ट का। तो दोस्तों रेकॉन इसके साथ एक और फ्लेक्सिबिलिटी आपको दे रही है कि आप पूरा कोर्स ना भी लें, आप चाहें तो टॉपिक ले सकते हैं, जैसे सिर्फ S F D B M D पढ़ना है उतना ले लीजिए, आपको सब्जेक्ट पढ़ना है, स्ट्रक्चर एनालिसिस पढ़ना है, फ्लूइड पढ़ना है, इरिगेशन पढ़ना है तो बस उतना ले लीजिए, या फिर अगर आप पूरा गेट या इंजीनियरिंग सर्विसेज या किसी competitive exam की तैयारी करना चाहते हैं तो आप उसका भी कोर्स ले सकते हैं। So much freedom is given by Recon Civil Academy. इसके अलावा दोस्तों by the grace of God last three years में रेकॉन के स्टूडेंट ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, कोई भी competitive exam हो civil engineering का। इंजीनियरिंग सर्विसेज में रेकॉन के स्टूडेंट टॉप 50 में जगह बनाने में कामयाब रहे, गेट में रहे और स्टेट पीएससीज के भी जितने भी एग्जाम हुए हैं वहां पे रेकॉन स्टूडेंट ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। ज़्यादा जानकारी के लिए मैं आपको एडवाइस करूंगा हमारी वेबसाइट जरूर visit करें www.rcaonline.in या फिर नीचे दिए गए whatsapp नंबर पे भी आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको क्वेश्चन दिखाता हूं और आपको एडवाइस करूंगा कि वीडियो पॉज करके पहले खुद सॉल्व करने की कोशिश करें। टाइम एक मिनट से ज़्यादा नहीं रहेगा दोस्तों, और अगर आप एक मिनट में ये क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर पाते हैं then पूरा सॉल्यूशन देखिए कि इस क्वेश्चन में क्या-क्या फंडामेंटल्स थे जो आपको पता होने चाहिए। तो चलिए दोस्तों, अब देखते हैं हम आज का क्वेश्चन। तो दोस्तों ये क्वेश्चन है जो इंजीनियरिंग सर्विसेज 2000 में पहली बार आया, उसके बाद बहुत बार अलग-अलग तरीके से आ चुका है। आपको इसका आंसर निकालना है। क्वेश्चन क्या है वो मैं बता दूं आपको। ये एक प्रॉप्ड कैंटिलीवर है जो बी पॉइंट पे प्रॉप्ड हुआ हुआ है और एक मोमेंट लगा है दोस्तों एंटी क्लॉकवाइज का 300 किलो न्यूटन मीटर। आप लोगों को ए पॉइंट पे मोमेंट बताना है कि कितना होगा। So that is the question. Time आपके पास एक मिनट है दोस्तों, मैक्सिमम है वो भी 40 सेकंड अप्रोप्रिएट टाइम है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के। और चार ऑप्शन में से आप दो ऑप्शन तो सिर्फ 15 से 20 सेकंड में एलिमिनेट करना आना चाहिए आपको। तो दोस्तों अब इसको पॉज करिए वीडियो को और कोशिश करिए कि आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकें। तो दोस्तों आप लोगों ने होपफुली ये क्वेश्चन सॉल्व कर लिया होगा। इसका राइट आंसर है दोस्तों ए 150 किलो न्यूटन मीटर हॉगिंग। अब दोस्तों पहले 15 सेकंड में आपको ये समझ में आ जाना चाहिए था कि बी और डी आंसर नहीं हो सकते हैं। आंसर या तो ए होगा या सी होगा। और फिर कुछ समय में आप इसका आंसर अगर निकाल पाए हैं तो अपनी पीठ थपथपाइए और बधाई दीजिए कि आपकी तैयारी बहुत अच्छी डायरेक्शन में जा रही है और इसी तरह आप तैयारी कंटिन्यू रखिए। अगर आप इसका आंसर ए नहीं निकाल पाए हैं दोस्तों तो अब इसका सॉल्यूशन देखिए कि 40 सेकंड में ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा। This is the important part, क्योंकि इंजीनियरिंग सर्विसेज का क्वेश्चन है, इससे ज्यादा समय आपको नहीं लगना चाहिए इस क्वेश्चन के अंदर। अब देखिए इस क्वेश्चन को जब आप देखते हैं तो आपके मन में क्या आता है वो ही इंपॉर्टेंट है। How fast you can think. अगर आप इस क्वेश्चन को इस तरीके से देखते हैं।
और आपके दिमाग में moment distribution method आता है, then you are in the right direction. और गलती से भी अगर आपके दिमाग में मेथड ऑफ कंसिस्टेंट डिफॉर्मेशन या किसी और तरह का लॉजिक लगता है कि मैं इस क्वेश्चन को अलग तरीके से करूँगा, इसका मतलब आपकी तैयारी ठीक नहीं जा रही है और आप गलत अप्रोच से क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। क्वेश्चन सॉल्व जरूर होगा दोस्तों, लेकिन वो तीन से चार मिनट ले लेगा, जबकि ये question not more than forty seconds to one minute का है। देखिए प्रॉब्लम क्या थी, अगर आप इसको मेथड ऑफ कंसिस्टेंट डिफॉर्मेशन से सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो आपको पहले क्या करना पड़ेगा, आपको ये रिएक्शन निकालनी पड़ेगी और इस रिएक्शन के लिए इस मोमेंट की वजह से यहाँ पे कितना डिस्प्लेसमेंट डाउनवर्ड हो रहा है वो पता करना पड़ेगा, उसको इक्वेट करना पड़ेगा अपवर्ड रिएक्शन की वजह से जो डिस्प्लेसमेंट हुआ उससे, उससे आपको आर बी मिलेगा और आर बी का मोमेंट यहाँ लेके और 300 का मोमेंट यहाँ लेके आप फिक्स एंड मोमेंट निकालोगे। ये पूरा प्रोसेस करने में मिनिमम तीन से चार मिनट लग जाएँगे, जो सही अप्रोच नहीं थी। इसकी राइट अप्रोच थी दोस्तों moment distribution method. क्यों राइट अप्रोच थी? क्योंकि हम moment distribution method में पढ़ चुके हैं दोस्तों कि जितना भी मोमेंट एक जॉइंट पे लगता है उसका हाफ कैरी फॉरवर्ड हो जाता है, है ना। तो यहाँ पे देखिए इधर तो फ्री एंड है तो इधर कुछ भी कैरी फॉरवर्ड नहीं होगा, सिर्फ यहाँ पे हाफ कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा 150 किलो न्यूटन मीटर। तो मैंने जैसा आपको कहा कि ये तो 10 सेकंड में आप बता सकते हो कि बी और डी तो नहीं होंगे। अब बचा ए और सी में से कौन सा होगा, तो ये एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट है तो यहाँ पे भी एंटी क्लॉकवाइज 150 लगेगा। एरो ऊपर जा रहा है, इसका मतलब टेंशन ऊपर आएगा और आंसर हो गया हॉगिंग। Is it okay? तो ए आंसर हो गया 150 किलो न्यूटन मीटर। अब थोड़ा और डेप्थ में चलते हैं और इस क्वेश्चन को थोड़ा और डेप्थ में देखते हैं कि ये कैसे सॉल्व होगा moment distribution से एग्जैक्ट वे में। तो अगर आप एग्जैक्ट वे में देखें तो डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर क्या हुआ दोस्तों, इस साइड में वन हुआ और इस साइड में जीरो, क्योंकि ये फ्री एंड है तो यहाँ पे स्टिफनेस जीरो होगी, तो इधर कुछ भी मोमेंट डेवलप नहीं होगा। अब देखिए 300 का एक्सटर्नल मोमेंट लगा है तो फिक्स एंड मोमेंट आपका कितना आएगा, आपका फिक्स एंड मोमेंट आएगा दोस्तों प्लस 300। मैं क्लॉकवाइज को पॉजिटिव ले रहा हूं तो फिक्स एंड मोमेंट क्या आ गया दोस्तों 300। Is it okay? इस तरफ कुछ भी मोमेंट डिस्ट्रीब्यूट नहीं होगा तो जीरो, और इधर पूरा मोमेंट डिस्ट्रीब्यूट होगा तो वन। Is it okay? अब 300 का आप अगर बैलेंस करेंगे तो यहां आपको क्या मिलेगा, minus three hundred. Is it okay? अब कैरी फॉरवर्ड कर दीजिए, तो कैरी फॉरवर्ड कितना होगा, हाफ, क्योंकि ये फिक्स्ड एंड है, तो कैरी फॉरवर्ड कितना होगा, minus one fifty. Minus one fifty का मतलब क्या हुआ दोस्तों, एंटी क्लॉकवाइज 150। तो एंटी क्लॉकवाइज 150 अगर आप यहां लगाएँगे then you will get hogging as 150 kilo newton metre and A is the answer. तो ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत अच्छा फंडामेंटल क्वेश्चन है, इजी है अगर आपने moment distribution की अप्रोच लगा ली है तो। एग्जामिनर ने कहीं पे भी moment distribution के बारे में बात नहीं की थी, आपको खुद समझना था कि ये क्वेश्चन moment distribution में जाने पर ही सॉल्व होगा। तो इसी तरह के क्वेश्चंस के लिए दोस्तों आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक बटन दबाइए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए and keep enjoying your civil engineering and have lots and lots of fun in your.